हलो दोस्तो आज का वीडियो हमारे एक भाई के कमेंट के उपर है तो ये वीडियो पूरा देखिए बहुती अच्छा वीडियो है छोटा सा वीडियो रहने वाला है आए वीडियो इस्टार्ट करते हैं तो भाई का कमेंट है चैपचास के चार वेस के लिए कौन सा एम्प्लिफायर सही रहेगा और साथी साथ चार टॉप वो तीन सो पचास वाट की स्पीकर का त्यार करना चाहते तो कौन से कमपनी का सही रहेगा और उसके लिए एम्प्लिफायर कौन से रहने वाला है और उन्होंने बेस के लिए जो 18-inch के base के साथ केवल 12-inch का top ready किया जाया और उसको बजाने पर कैसा quality मिलेगा और full range का speaker में क्या HF लगाने की जूरत है या नहीं तो इसी matter में बात करते हैं 650W के base के उपर रहेगा तो 650W का मैं यहाँ पर 4 base ले रहा हूँ चार base मतलब 4 speaker और इसके लिए जो cabinet रहेगा वो front वाला रहेगा front cabinet में हम इसको recommend करते हैं चाहे आप dual cabinet ही उसकरें चाहे आप single cabinet ही उसकरें लेकिन इसके लिए front cabinet ही सही रहता है तो काफी अच्छा speaker आऊ जागा इसका price भी market में करीब-करीब 18000 रुपय है इसके लिए मैं आपको पहला एक्वेंट करता हूं वह है एलेक से 32 और जो भाई लोग दीजे सिस्टम में नए हैं उनके लिए सबसे बेस्ट amplifier हैगा इस टैब के speaker system के लिए क्योंकि यह आउटपुट डेता है हमें ग्यारा सो वाट पर चैनल एट फोरॉम्स और यहां पे 56 का 40 speaker है पर चैनल हमें अच्छा उटपुट आपको वहाँ पे सुनने को मिल जाएगा हलका आप क्लिपिंग करा सकते हैं कोई दिक्कत नहीं होगा वहाँ पे बात करें amplifier के price की तो यह amplifier अभी 42,000 से लेकर के 43,000 रुपए के अंदर में आपको मार्केट में मिल जाएगा और जो भाई DJ सिस्टम में senior हैं उनके लिए मैं LXA 4500 का amplifier करता हूँ इस पर क्या है कि फोरोंस पे 1550 watt हमें output मिलता है और यहाँ पे speaker जो है 300 watt ही हो रहा है तो 2500 watt headroom इसमें बच रहा है तो काफी अच्छा output मिलेगा बीना क्लिपिंग का आप इसमें LXA 3200 से थोड़ा सा heavy punch महसूस कर पाएंगे तो यह amplifier का ही है दोस्तों बात करे 4500 watt के amplifier के price की तो यह भी आपको 22000 से लेकर के 3000 रुपए में मार्केट में मिल जाएगा और हाँ दोस्तों भाई ने question किया था कि SPA 25000 पे क्या मैं 6500 बेस चला सकता हूँ तो भाई बिल्कुल चला सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है लेकिन इतना जरूर कह करूंगा SPA 25000 जो है काफी costly amplifier है इसी price में आपको लगभग लगभग बलकि इससे कम ही price में आपको एलेक से 4500 मिल जाएगा और एलेक से 4500 में जितना प्रेसर आपको 6500 का 4500 मिलेगा एलेक से 4500 ही recommend करूंगा SPA 25000 देने की आपको कोई जूरत नहीं है अगर आप long time के लिए भ 50W के चारी speaker आराम से चला सकते हैं कोई दिक्कत नहीं होगा या for example यह समझ सकते हैं कि एलेक से 32 में जितना quality में 650 का 40 speaker बज़ेगा उतना ही quality पे आपका SPA 25000 में बज़ेगा इसलिए मैं आपको एलेक से 4500 ही recommend करता हूं बात करें टॉप के speaker गी तो टॉप के speaker मैं recommend करूंगा DJ DJ Plus का 350W और जो भई नय हैं उनके लिए ये काफी सही speaker है 350W में 2 speaker आते हैं टो मोडल आता है एक 350ETR करके आएगा और ये एक जो है आपका 350MBS करके आता है दोनों ही सेम है बस स्रेम का design का अंतर रहता है तो जो speaker सस्ता मिले ले लिजिए यह speaker आपको भी 4500 के असपास मार्केट में मिल जाएगा DJ Plus का ही dealer से ले जिएगा काफी सही रहेगा यह speaker जो भई नय है उनके लिए और 350W के चारी speaker के लिए जो amplifier है वो मैं आपको LX से 32 ही recommend करूंगा अब यहाँ पर कई भई बोलेंगे कि LX से तो टौंस पर इस्टेबल नहीं है आपने कई वीडियो में ऐसा बोल speaker भी चला सकता है LX 6000 में भी आप 4 इंच वाले 80 speaker चला सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है तो 3 इंच का वाइस को ले इसलिए इसमें भी 80 speaker चल जाएंगे पर चैनल 40 speaker आपको चलाना होगा पूंस के लिए बेश्टे रहाएगा यहां पर और एचेब के लिए आप लगाना चाहते टॉप के साथ network प्लेटर टेस्ट करना चाहते हैं तो HF के लिए लगाईएगा कोई दिक्कत नहीं होगा अराम से चलेंगे और amplifier में headroom भी तो बच रहा है इसलिए अराम से यह amplifier handle कर लेगा इसको बात करें base की तो base का cabinet जो है इस प्रकार से रहेगा front वाला cabinet single रहेगा तो ठारेंग से बना हुआ चार दो dual base इस प्रकार से setup complete हो जाता है जिसके लिए दो amplifier रहेंगे और इसको चलाने के लिए आप राम से 10kv का generator यूज़ कर सकते हैं और अगर आपके पास budget का कोई issue नहीं है तो आप 5000W के दो power amplifier ले सकते हैं DLX 2400 ताकि उसमें आप अलग-अलग एक एक चैनल पर एक टॉप चला सकते हैं बहुत ही अच्छा चलेगा वहाँ पे और अगर बजट प्रावलम है तो आप लेक से 32 पर भी चार्ट आप चला सकते हैं और हां यहां पर बात करते हैं दूसरे कमेंड की जिसमें भाई ने पूछा था कि बेस के साथ क्या हम 12 इंच की स्पिकर यूज़ कर सकते हैं तीसरा कहमेंट ओर था कि क्या फूलरेंज स्पिकर पर हम बिना हम का सिस्टम चला सकते हैं तो यहां पर पर देखा हैं कंपणी जो है शुआ है speaker के लिए भी जबकि उसमें high frequency बहुत ही अच्छा मिलता है फिर भी 20 वाट का है लेकिन लगाता ही है इसलिए मैं यहाँ पे आपको कम से कम 40 वाट का या 450 मॉडल आला दो एचेप रिक्मेंट करता हूँ भला ही चार्ट आफ है लेकिन दो एचेप कम से कम लगाई है अच्छा बजेगा और emergency में तो आपका बिना एचेप का भी यह काम आपका बन जाएगा अब बात करते हैं कि आठी स्पिकर के लिए जो कि 200 वाट कर आएगा फुल रंज वाले इसके लिए कॉन्स एम्प्लिफार यूज करें तो क्योंकि यहाँ पे यही स्पिकर जो है 16 ओम का भी आता है आट ओम्स का भी आता है तो मैं आपको 16 ओम्स का ही रिक्मेंट करूंगा क्योंकि 16 ओम के स्पि पिंग का चलाईएगा केवाल मिट फ्रिकुंसी दीजेगा इस वाले इस्पिकर में किसी प्रकार का बेस ना दे तो ही बेटर होगा नहीं तो सौंड में डिस्टॉर्शन आ सकती है आएगा ही क्योंकि यह फूल रंज वाला इस्पिकर है यह बेस को लेता ही नहीं है तो बि इंप्रिफयर की प्रेज की बात करें तो ईलेक से चोबिस सव यह भी आपका 33,000 के आसपास मार्केट में इसका प्राइज है कम भी हो सकता है ज़्याद भी हो सकता है हर अरिया का अपना-पना अलगलग प्राइज होता है तो बिल्कुल ले सकते हैं मारे इंच के आटी स्प भीटने क्या हो ऑँ कैसा लगा बिल्कुल कमेंट करते जाईएएगा और हाँ यसा कि मैंने बताया तौब को जादातर जो है आप फॉरो पर ही रन करें तो ही बेडर होगा ढम को भी कह सकते हैं और एंप्लीफायर को भी कह सकते हैं कास करके लिए को ध्यान में रखते हुए तो दो एंप्लीफायर लगा लिजेए टॉट चार टॉप के लिए वह जादा बेटर होता है तो चैनल पर नहें है तो चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि मैं इस टाइब का डीजे सीस्टम से रेटेड वीडियो मनाते राता हूं वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करते जाईएगा चैनल को ज्यादा से ज्यादा से शेयर किजिएगा अपने दोस्तों साथ ताकि मेरा भी इसमें हेल्फ हो जाए आपके द्वारा तो इस वीडियो म फिर मिलते हैं किसी और नवे कमेंट के अंसर के साथ नेक्स्ट वीडियो में वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्नेवाद